AdSense Approval एक बहुत बड़ा प्रॉबलम हो गया है मेरे पास आज तक जो सबसे जादे questions आए है हो AdSense Approval को लेकर ही आए है जाज़ता लोग का ये सवाल है AdSense Approval क्यों नहीं हो रहा है क्या करूं कैसे करूं कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आज जो मेरे पास possible answer है यहाँ पे मैं देने वाला हूँ अल्रेडी मैं share कर चुका हूँ का AdSense का जो honest guide है मैंने बताया है अगर कोई उसको देख के implement करता है तो definitely उसके AdSense में problem नहीं आएगा बट जाज़तार लोग क्या करते हैं वीडियो देख लेते हैं उसको skip कर देते हैं जो उसमें methodology बताई गई है जो उसमें technique बताई गई है जो उसमें tips बताई गई है उसको follow नहीं करते हैं तो आज मैं आपको proof के साथ दिखाऊँगा कि लोगों का AdSense approved क्यों नहीं हो रहा है इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कुछ जो मेरे पास questions आए है उसमें से कुछ website को मैंने लिया है और मैं आपको exact दिखाता हूँ क्या problem है तो यहाँ पर मेरे पास एक website है मैं उन ब्यक्तिकार नाम या website reveal नहीं करना चाहता इनका यह content है इन्होंने लिखा है उसको देखके आप मुझे बताइए यहाँ पर इन्होंने यह content इन्होंने लिखा है इस title के हिसाब से बस इनका इतना ही content खता में मुझे मुझे मुश्किल से लग रहा है 300-400 word का content होगा और जो इनका question है उसको यह कहीं से भी define नहीं कर पाएं तो इस तरह का अगर आप भी लिखते हो तो आपको AdSense Approval कैसे मिलेगा अब मैं solution बताता हूँ उसको ध्यान से सुनना अप लो और आपको अगर आपके दिमाग में भूसेगा तभी ओ हो पाएगा नहीं तो फिर इसके लिए कोई ऐसा technique नहीं है कि AdSense आपको कोई लेकर अपरूब करा सकता है यह आपको करना है अपने तरीके से अगर कोई बंदा आपका site लेगा भी न तो वो changes करेगा जो मैं बता रहा हूँ वो changes उसको करना पड़ेगा AdSense Approval के लिए नहीं तो AdSense Approval नहीं होगा अब जैसे इन्हों ने इस content को इन्हों ने लिखा है अब इस content का अब मैं best तरीका बताता हूँ क्या क्या होगा मैं आपको structure बताता हूँ इस content का वर्ड काउंटर में open कर लेता हूँ यह है इनका title अब इसके हिसाब से content क्या होता पहले इंट्रो लिखते हैं इंट्रो में 100 से लेकर dates of words का explain करते हैं यह कि भारत GPT का overview देते हैं कि किसने बनाया है और यह किसलिए इस्तमाल होता है यह उपर सा उसके बाद यहाँ पर बताते हैं वाट इस भारत GPT यहाँ पर यह बताते कैसे काम करता है इसके बाद आप बताते कि चैट GPT vs भारत GPT इसमें आप बताते इसमें पूरा define करते पहले इनके features को define करते एक-एक features को लेके जैसे कि जो data है ठीक है उसको लेके भी बताते फिर उसको flexibility को लेके बताते accessibility को लेके बताते free or paid लेके बताते यह सारे अलग-अलग features को लेके बताते जैसे कि यहाँ पे यह सारे ऐसे option करके आप बताते और फिर साथ में table बनाते यह हो गया इस तरह से उसके बाद आप बताते आप यहाँ पे आया है ठीक है अब यहाँ पे एक question बना है will replace अब इसमें आप detail लिखते कि भाई यह replace कर सकता है कि नहीं कर सकता है अगर कर सकता है कैसे अगर नहीं कर सकता है तो कैसे ठीक है इसके बाद यहाँ पे आप उसका पूरा बताने के बाद उसमें FAQ एड़ करते ठीक है भारत जी पीजी किसने बना है कब बना है ठीक है यह सारे आप एक हो जाते देन आप कंक्लूजन एड करते हैं इस तरह से करीब 16700 वर्ड का मिनिमम इसका कॉंटेंट का यह टॉपी कॉंटेंट लेता इतना अब मैं आपको गूगल के कुछ गाइड लैंज बताता हूं जिनको आपको फॉलो करना है सबसे पहली बात आ जादे लोगों ने गूगल पर लिखा ही ना हो पहले से मैं आलेडी बता चुका हूं इस चीज़को मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूं जो कि अच्छी बात नहीं है बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया था मैं बहुत दिनों से नहीं बनाना चाला था गूगल है वही मैं पढ़ रहा हूं वह नहीं चीज़ नहीं पढ़ रहा हूं यहां पर देखें इलिजबिल्टी फॉर एड्सेंस है गूगल का यह सबसे बेसी क्राइटेरिया है जिसको फॉलो करना होता है हर किसी को यहां पर देखेंगे आपकी उमर 18 से प्लस होनी चाहिए यह आ एन अट्रेक्ट एन ओडियंस ठीक है यह तीन फीचर होने चाहिए और जो यूजर को अट्रेक्ट कर सेके ऐसा कॉंटेंट होना चाहिए तब आपके कॉंटेंट पे एड्सेंस का अप्रूबल मिलेगा तो आप अपने आप से खुद से पूछिए क्या आपका जो कॉंटें अगर नहीं मिल ला है तो समझे उसमें बहुत सारी चीज़े चेंज करने की जरूरत है आप अगर नहीं कर पाते हो तो आपके साथ बड़ी प्रूबलम होगी एड्सेंस अप्रूबल नहीं होगा लो बैलू कॉंटेंट या कोई भी इसू देकर आपका एड्सेंस रिजेक् सकते हो कि आपका जो पेज है उसको कैसे रेडी कर सकते हो आप एड्सेंस के लिए यह सारा लिंक मैं डाल नाओ नीचे डिस्क्रिप्शन में पढ़ लेना यहां से आप देखेंगे वाट इस इस्पेसल अबाउट पेजेस ठीक है एक पेज बनता है इमेज टेक्स्ट और व आपको कॉंटेंट का मिल जाएगा तो यहां पे गूगल ने सारी चीजे लिख दी है ठीक है कुछ नई चीजे नहीं है बाई जो फॉलो करते हैं कोई नया तरीका नहीं है वही तरीका है जो सारे लोग नौर्मली कॉंटेंट अच्छा लिखते हैं उनको एड्सेंस अप्र पर मैं आपको एक और बड़ी चीज बताता हूं बड़ी चीज क्या है कि बहुत सारे ऐसे लोग है ना भाई बहुत सारे ऐसे लोग है जिनका सब कुस सही है content भी सही है लेकिन वह अपने चीजों को सही सेट नहीं किये है उनको proper पता ही नहीं है जैसे एक बैक तेका मैंने प्रॉब्लम उनका सिंपल सा एक था है कि उनका जो टाइटल था मेटा टाइटल था वेबसाइट का उन्होंने इसमाल लेटर से शुरू किया था और कोई यसू नहीं था मैंने पूरा जाचा जब मैंने उस चीज को चेंज किया एडसेंस अप्रॉब हो गया मैं आपको प्रॉबल यह मिल पाता आपको लगता है कि कॉंटेंट के वेज़ से नहीं मिल पाना है जो गूगल काउंट करता है अक्रोल साईट का आपके content में proper image होने चाहिए उसके और उसका title साही से होना चाहिए heading formatting साही से होनी चाहिए content अच्छा होना चाहिए यह सारी चीज़े होंगी तब आपको एडसेंस approval में problem नहीं होगी और यह सारी चीज़े आपको करनी पड़ेंगी आप इसके लिए यहाँ पे गूगल का publisher policy है इस चीज़ को पढ़ लो आप ठीक है इसमें देखे चार तरीके के policy इन्होंने मनाया content policy behavior policy और privacy related policy और requirement and other policy इस चारों को पढ़ लोगे आपको समझ में आ जागा किस तरह का content बनाना है किस तरह का content नहीं मनाना है किस तरह का behavior होना चाहिए content का किस तरह का नहीं होना चाहिए इस सारे जो privacy से related जिस तरह के issue होने तो यह अगर आप follow करते हो देन आपको approval में कोई दिक्कत नहीं होगी बस यही basic सिधान्त है मैं आपको बस step जो दाता हूँ ना उसको आप एक बार ध्यान से सुन लो जब आप ब्लॉग बनाओ तो सबसे पहले आप उसका meta description सही से set लो देखो उसमें जो पहला word है हर एक का capital लेटर में होना चाहिए सही से से set होना जाए जो आपके site से related हो दूसरा Google के सारे policies पढ़ लो पहले समझ जो कि आपको पहले blog में क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है यह चीज़ आपको पता होना चाहिए किस तरह की content लिखने है किस तरह से content नहीं लिखने है यह दोनों content starting में अच्छे content लिखो starting में मैं कहा रहा हूँ इसलिए कम सेकंव अच्छे अप्रोबल ले लो उसके बाद जो मन करना है आपको करो क्योंकि उसके बार आपके ओपर तब भी बना लोगे content उस तरह के बनाओ publish करो indexing का issue भूल जाओ indexing कोई issue नहीं होता है indexing issue इसलिए हो रहा कि आप content ही सही नहीं बना रहे हो और कोई region नहीं है content को publish करो search console में अगर starting में डाल सकते हो तो अगर नहीं डाल सकते तो रहने दो दो चार पांच तिन लगता है content का indexing होने लगता है आपको बस एक चीज का धिहान अखना है इसके लिए आपको एक content सपोज एक content आज डाले वी content कर डालो तो ऐसा regular रहना है जब तक आपका problem नहीं आएगी यह मैं दावे के साथ कर रहा हूं बट यह चीज़े आपको follow करना है तो उमीद है आप सभी कोई वीडियो पसंद आया हो कोई भी सवाल हो तो आप नीचे comment में बता सकते हो बट एट्सेंस अप्रूबल से related तो सवाल नहीं करो क्योंकि यह कोई बड़ा इस् नहीं है इसको बस आप गलती कर रहे और कोई गलती नहीं करा आप गलती कर रहे हो इसलिए आपको एट्सेंस अप्रूबल नहीं बिल पा रहा है